हेलो बच्चों तो आपको चाहिए क्विलिंग स्ट्रिप्स फिर आप कोई भी कलर चूस कर सकते हो और तेन आपको फोर फोर इचेस की स्ट्रिप्स कट करनी हैं डिफरेंट कलर्स में आप कोई भी कलर चूस कर सकते हो आप देख सकते हो मैंने यहां पे ब्लू, पेंग, रैड colors लिये हैं, आप कोई भी color ले सकते हो, then इसके बाद में आपको इसे leaf shape देनी है, just like video, तो इस तरीके से आप at least 19 और 20 pieces बना लीजे, अगर आपको लगता है कि कम पढ़ रहे हैं, तो हम बाद में बना लेंगे, तो मैंने बहुत सारे हां पे leaf shape बना लिये हैं, फिर आपको एक strip लेनी है, long strip और इसको stick करते जाना है, just like video, और हाँ आप थोड़ा सा इसको dry होने का time देना, क्योंकि फेविकोल थोड़ा सा time लेता है dry होने में, तो इस तरीके से हम पूरे strip में अपनी leaves को stick करेंगे, तो ये हो गया है, ready, अब मैं इसको dry करूंगी, और अब आप इसको circle की shape दीजे, और जो इसके edge हैं, आप बस में उनको stick कर दीजे, और जो दो edge के बीच में थोड़ा सा space बच रहा है, वहाँ पर एक और leaf stick कर दीजे, ताकि इसको पूरी proper shape मिल सके, and it's ready, I hope you like it बच्चो, goodbye, take care.